हेलो बच्चों, हम त्रिकोणमिति की बात कर रहे थे। इसके पहले वाले वीडियो में हमने त्रिकोणमिति का जो फंडामेंटल है वो हमने बता दिया है आपको। इसके पहले वाला वीडियो आप देख चुके होंगे, अगर ना देखा हो तो इसकी आई बटन में देख लीजिएगा, ऊपर उसमें हमने दे रखा है, उसको क्लिक करके देख लीजिएगा, और इसके डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है हमने, उसको भी देख लीजिएगा। बिना उसके ये समझ में नहीं आएगा। साइन थीटा लंब बटे कर्ण होता है, कॉस थीटा दोबारा हम हल्का सा बता देते हैं। हमने बताया था कोई भी समकोण त्रिभुज जो होता है, समकोण त्रिभुज में 90 डिग्री के सामने की भुजा को कर्ण कहते हैं, ठीक है। अब आता है लंब और आधार। तो लंब और आधार का की जो जगह होती है फिक्स नहीं होती है। जिस कोण के बारे में हम बात करते हैं उसके सामने लंब होता है और बचा हुआ आधार होता है, ठीक है। इसके बाद तीन त्रिकोणमिति फलन बताए गए थे, लाल बटे कक्का, या हम लंब को लिखेंगे एल से ही, ध्यान रखिएगा हिंदी में लिखेंगे, एल मतलब लंब, ए मतलब आधार, के मतलब कर्ण। तो एक तो हमको मालूम है कर्ण स्क्वायर बराबर होता है लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, तो इसमें से कोई भी दो भुजाएं मालूम होगी तो तीसरी अपने आप निकाल लेंगे आप, ठीक है। इसके बाद ये होता है साइन थीटा, लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण क्या होता है साइन थीटा, आधार बटे कर्ण क्या होता है कॉस थीटा, और लंब बटे आधार क्या होता है टेन थीटा, ठीक है। साइन का उल्टा कॉसेक, कॉस का उल्टा सेक और टेन का उल्टा कॉट, यानी कॉसेक होगा कर्ण बटे लंब और सेक होगा कर्ण बटे आधार और टेन कॉट होगा आधार बटे लंब। ये हमने बता दिया है आपको। अब हम एक्सरसाइज जो आपके बुक की है NCERT की, उसकी एक्सरसाइज 8.1 के 8-10 क्वेश्चन है, उनको हम डिस्कस करने जा रहे हैं, उन्हें ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है। कुछ हम बताएंगे, एक आध क्वेश्चन हम आपको देंगे, आप अपने आप लगाएंगे। देखिए जहां पर ये डायग्राम बनाएंगे, जिस उसमें हम डायग्राम बनाएंगे, और जहां पर डायग्राम नहीं बनाएंगे वहां लाल बटे कक्का से काम चलाएंगे, ठीक है। लंब लिख देंगे, कर्ण लिख देंगे और आधार अपने आप निकाल लेंगे, उसमें डायग्राम की जरूरत हमको नहीं पड़ेगी। लेकिन जहां पर डायग्राम बनाएंगे वहां पर हमको डायग्राम की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। जरा देखिए ध्यान से, 8.1 एक्सरसाइज हम उठा रहे हैं, उसका पहला क्वेश्चन देखिए। पहले और दूसरे शायद उसमें हमने बताए हैं, तो पहला दूसरा अपने आप उसी से देखिएगा। तीसरा क्वेश्चन देखिए, यहां पर थर्ड क्वेश्चन से देखिए लिखा है, यदि साइन ए बराबर तीन बटे चार, साइन ए की वैल्यू दी है तीन बटे चार, तो कॉस ए का मान निकालो, टेन ए का मान निकालो। हमने कहा डायग्राम नहीं दिया होगा तो डायग्राम नहीं बनाएंगे, हम यहां डायग्राम नहीं बनाएंगे और बिना डायग्राम के काम चलाएंगे। देखिए साइन ए क्या होता है, लंब बटे कर्ण होता है, तो लंब की वैल्यू कितनी हो गई थ्री और कर्ण की वैल्यू कितनी हो गई फोर। ऐसे नहीं लिखा जाता है, क्योंकि तीन बटे चार का मतलब जो है वो तीस बटे चालीस भी हो सकता है, क्योंकि हमने जब तीस बटे चालीस लिखा होगा तो जीरो जीरो काट दिया होगा, ये छह बटे आठ भी हो सकता है। तो इसलिए हम क्या करते हैं, यहां पर हम किसी चीज से गुणा कर देते हैं। अब चूंकि के यहां यूज कर दिया है इसलिए मैं यहां x से गुणा करूंगा, ये थ्री एक्स है और ये फोर एक्स है। हम मान लेते हैं जो दोनों में समान गुणनखंड है, जिससे हमने इसको काटा है, इसको दस से काटा है, तीन दाम तीस और दस चौक चालीस, तो दस से हमने काटा है तो वो दस से हमें गुणा करना पड़ेगा, ठीक है, इसलिए आप सब में एक्स से गुणा कर देंगे। अब एक भुजा तुम उसको मालूम नहीं, आधार, तो आप लिखेंगे कि हम जानते हैं, हमें ये चीज मालूम है कि कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। फार्मूला यही लिखिएगा, निकालना चाहे जो। कर्ण का मान कितना है, कर्ण का मान है फोर एक्स, तो फोर एक्स का स्क्वायर, लंब का मान कितना है थ्री एक्स, थ्री एक्स का स्क्वायर, और आधार का हमको नहीं मालूम, ठीक है। ये हो गया सोलह एक्स स्क्वायर, अब ये तो आता होगा, ये हो गया नाइन एक्स स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, इसको इधर ले आओ तो सोलह x square minus nine x square बराबर आधार स्क्वायर कितना होगा, नौ सात सोलह, तो आएगा सेवन एक्स स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर, तो आधार का मान कितना होगा, एक्स अंडर रूट सात। ये आपका आधार की वैल्यू निकल आई, ठीक। अब कह रहे हैं कॉस ए का मान निकालो, कॉस थीटा क्या होता है, लाल बटे कक्का, लाल बटे कक्का, ये लंब बटे कर्ण लिखा हुआ था, ठीक, आधार आपने निकाल लिया है, तो कॉस ए क्या होता है, आधार बटे कर्ण, आधार क्या निकला है एक्स अंडर रूट सात, और कर्ण कितना है फोर एक्स, फोर एक्स, तो एक्स एक्स कट गया तो आ गया अंडर रूट सात बटे चार। टेन ए निकालना है तो क्या होता है, लंब बटे आधार, लंब बटे आधार, लंब कितना यहां पर है थ्री एक्स, और आधार कितना है एक्स अंडर रूट सात, एक्स कट जाएगा तीन बटे अंडर रूट सात। तो इस प्रकार से हम इसका मान निकालेंगे, ठीक है। ये तीसरा क्वेश्चन है। अब देखिए चौथा क्वेश्चन क्या होगा, एक सेकेंड, देखिए इसका चौथा क्वेश्चन क्या होगा, जहां पर आपको त्रिभुज ना दिया हो कृपया त्रिभुज ना बनाए, दिक्कत करेगा, ऐसे ही बना लो। इसमें लिखा है 15 कॉट ए बराबर 8, चौथे क्वेश्चन में लिखा है 15 कॉट ए बराबर चार, सॉरी आठ, आठ लिखा हुआ है। तो कॉट ए की वैल्यू क्या निकलेगी, आठ बटे पंद्रह। अभी हमने फिर लाल बटे कक्का हर जगह ये लिखे ही रहने तो ये काम देंगे।
साइन होता है लंब बटे कर्ण, साइन का उल्टा कॉसेक, आधार ये कॉट है, ये जो टेन का उल्टा होता है, आधार बटे लंब, यानी ये हो गया आधार बटे लंब। तो आधार का मान कितना हो गया? एट एक्स। के मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है कि के कर्ण में भी आएगा, हम यूज करेंगे तो हम के नहीं मान रहे। और लंब क्या आएगा? फिफ्टीन एक्स। क्या नहीं दिया गया है? कर्ण नहीं दिया गया है, पहले तो कर्ण निकालो। तो कर्ण स्क्वायर क्या होता है? लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, यानी फिफ्टीन एक्स का स्क्वायर प्लस एट एक्स का स्क्वायर। पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है? दो सौ पच्चीस एक्स स्क्वायर और चौसठ एक्स स्क्वायर। तो पांच चार नौ और छह दो आठ एक, छह दो आठ और दो two eighty nine x square. आप जब कर्ण निकालोगे तो अंडर रूट आएगा दो सौ नवासी एक्स स्क्वायर। दो सौ नवासी का वर्गमूल क्या होता है? जहां तक सत्रह होता है, नहीं मालूम तो सत्रह के दो गुणा गुणा कर दो, सत्रह का पढ़ा तो आता नहीं होगा, तो सात सौ उनचास, सात एकम सात चार ग्यारह, एक सत्ते सात, एक एकम एक, आ गया दो सौ नवासी। नहीं तो गुणनखंड कर लो इसके, तो ये आ जाएगा सत्रह एक्स। क्या निकल आया? कर्ण। अब क्या आपसे कह रहा है? साइन ए का मान निकालो। साइन ए का मान क्या होता है? लंब बटे कर्ण। लंब क्या निकला है? लंब है फिफ्टीन एक्स और कर्ण क्या निकला है? कर्ण निकला है सेवनटीन एक्स। तो क्या आएगा? फिफ्टीन बटे सेवनटीन, साइन ए निकल आया। फिर आपसे कह रहे हैं सेक ए का मान निकालो, तो सेक ए निकालो। सेक किसका उल्टा होता है? कॉस का उल्टा होता है। कॉस होता है आधार बटे कर्ण, तो सेक क्या हो जाएगा? कर्ण बटे आधार। कर्ण क्या निकला है? सेवनटीन एक्स, आधार क्या लिखा हुआ है? एट एक्स, तो ये क्या हो जाएगा? सेवनटीन अपान एट। तो ये चौथा क्वेश्चन हो गया, ठीक है, ध्यान से करिएगा, कैलकुलेशन अपने आप करना। अब देखिए पांचवा क्वेश्चन, देखिए पांचवा क्वेश्चन, सेक थीटा बराबर होता है तेरह बटे बारह, तो अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपात को परिकलित कीजिए। देखिए सेक किसका उल्टा होता है? फिर लाल लाल बटे कक्का, लाल बटे कक्का। सेक उल्टा होता है कॉस का, कॉस होता है आधार बटे कर्ण, तो सेक हो गया कर्ण बटे आधार। तो यानी कर्ण यहां पर क्या हो गया? तेरह एक्स, और आधार यहां क्या हो गया? बारह एक्स। एक्स के चक्कर ना पड़ना, यहां ए भी लिख सकते हैं आप, के भी लिख सकते हैं, लेकिन के हम कर्ण को लिख रहे हैं, यहां पर हम कर्ण नहीं बना रहे हैं, इसलिए आप एक्स लिखिएगा। अब यहां लंब निकालो, तो कर्ण स्क्वायर क्या होता है? लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। कर्ण कितना है? तेरह एक्स का स्क्वायर, लंब कितना है मुझे नहीं मालूम, आधार कितना है? बारह एक्स का स्क्वायर। तो ये हो गया one sixty nine x square लंब स्क्वायर नहीं मालूम, ये क्या होगा? One forty four x square. अब देखो इसको इधर ट्रांसफर करके लाओगे तो लंब स्क्वायर क्या हो जाएगा? एक सौ उनहत्तर एक्स स्क्वायर माइनस एक सौ चवालीस एक्स स्क्वायर, घटाना आपको आता होगा पच्चीस एक्स स्क्वायर, तो लंब की वैल्यू आ गई फाइव एक्स, लंब निकल आया। अब कह रहे हैं अन्य त्रिकोणमितीय फलन निकालो, तो देखिए जरा साइन थीटा निकालना है, कॉस थीटा निकालना है, टेन थीटा निकालना है, सेक थीटा पहले से निकला हुआ है, कॉट थीटा निकालना है, कॉसेक थीटा निकालना है। साइन क्या होता है? लंब बटे कर्ण। कॉस क्या होता है? आधार बटे कर्ण। टेन क्या होता है? लंब बटे आधार। कॉट टेन का उल्टा होता है तो आधार बटे लंब, और ये साइन का उल्टा होता है कर्ण बटे लंब। अब मान रख दो उठा करके, देखिए लंब क्या है? फाइव एक्स, कर्ण क्या है? थर्टीन एक्स, तो फाइव बटे थर्टीन आ गया। आधार क्या है? ट्वेल्व एक्स, कर्ण क्या है? थर्टीन एक्स, तो ये बारह बटे तेरह आ गया। लंब क्या है? फाइव एक्स, आधार क्या है? ट्वेल्व एक्स, पांच बटे बारह, आधार क्या है? ट्वेल्व एक्स, लंब क्या है? फाइव एक्स, बारह बटे पांच, कर्ण क्या है? थर्टीन एक्स, लंब क्या है? फाइव एक्स, तेरह बटे पांच। इस प्रकार से हम वैल्यू निकालेंगे, त्रिभुज बनाने की जरूरत नहीं है। ये आपका है पांचवा क्वेश्चन। अब छठा देखिए क्या है, छठा क्वेश्चन बहुत ध्यान से समझिएगा। कहते हैं कोण ए और कोण बी न्यून कोण है, कोण ए और कोण बी न्यून कोण है और कॉस ए बराबर कॉस बी, यानी दिया है कोण ए और कोण बी ये कैसे कोण है? न्यून कोण है, यानी इनका मान 90 से छोटा है, ठीक है। और दिया गया है कॉस ए बराबर कॉस बी, ठीक। तो सिद्ध करना है, सिद्ध करना है कि कोण ए और कोण बी आपस में समान होंगे। अब आप कहेंगे तो सब साफ साफ दिख रहा है तो, तो मतलब तुलना कर दीजिए, ऐसे नहीं चलेगा। देखो ध्यान से, बहुत सावधानी से पढ़िएगा। ये आपका एक हमने त्रिभुज बना दिया, ठीक। ए और बी न्यून कोण है तो ये तो हो गया समकोण, इसका मान तो ए और बी मानेंगे नहीं, इसको सी मान लिया, इसको ए मान लिया, इसको बी मान लिया। अब जरा देखिए दिया क्या है आपको, दिया है कॉस ए बराबर कॉस बी। अब कॉस थीटा होता है आधार बटे कर्ण। देखो ध्यान से, जब हम बात ए का मतलब ए कोण लेके चलेंगे तो ए के सामने की भुजा तो लंब हो गई इस कोण के लिए, इस कोण के ये लंब हो जाएगा, तो ये हो गई आधार, तो यहां पर हो गया आधार ए सी और कर्ण हो गया ए बी, नहीं हो गया बराबर। जब मैं बी के बारे में बात करूंगा तो बी के हिसाब से ये लंब हो गया और इसके सामने ये वाली आधार हो गई, तो आधार हो गया बी सी बटे कर्ण तो वही रहेगा A B, A B A B cut जाएगा दोनों तरफ जब गुणा करोगे तो ए सी बराबर बी सी। अब आपने देखा कि ये भुजा इसके बराबर है और किसी त्रिभुज का एक गुण होता है, अगर दो भुजाएं बराबर होती हैं तो उनके सामने के कोण भी बराबर होते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ए सी के सामने कोण बी और बी सी के सामने कोण ए, अतः कोण ए बराबर कोण बी। यहां लिख देंगे समान भुजाओं, समान भुजाओं के सामने के कोण बराबर होते हैं, के कोण बराबर होते हैं। ठीक है, ये लिख देंगे। ये आपका छठा प्रश्न हो गया। ठीक है, अब जरा सातवां देखिए, इस एक्सरसाइज को कर लीजिएगा क्योंकि अभी लॉकडाउन कब तक चलेगा पता नहीं। इसके बाद ये कहा जाएगा कि हमने आपको पढ़ा दिया इसलिए टेस्ट देना पड़ेगा, तो टेस्ट के लिए आप तैयार रहेंगे। देखिए सातवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसमें लिखा है कॉट थीटा बराबर सात बटे आठ, कॉट थीटा बराबर सात बटे आठ। पहले तो आप जानते हैं कि फिर वही लाल जी, लाल बटे कक्का, तो कॉट थीटा क्या हो जाएगा, आधार बटे लंब। आधार क्या है यहां पर सेवन एक्स और लंब यहां पर क्या है एट एक्स। सबसे पहले तो आप कर्ण निकालिए, ठीक है, कर्ण का मान निकालते हैं। तो कर्ण स्क्वायर क्या होता है, लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, यानी कि सेवन एक्स का स्क्वायर, लंब है एट एक्स, एट एक्स का स्क्वायर प्लस सेवन एक्स का स्क्वायर, तो अठहत्तर चौंसठ एक्स स्क्वायर प्लस उनचास एक्स स्क्वायर, तो नौ चार तेरह, छः चार दस ग्यारह, एक सौ तेरह एक्स स्क्वायर। तो कर्ण का मान हो गया एक्स अंडर रूट एक सौ तेरह। ये तो कर्ण निकल आया। तीसरी भुजा तो निकालनी पड़ेगी क्योंकि जब तीनों भुजाएं मालूम हो जाएंगी तो कोई भी त्रिकोणमिति फलन हो उसका मान हम निकाल लेंगे। जरा देखिए ध्यान से, एक सेकंड जरा इसको खाना खिला दें, क्योंकि कहेगा हमसे काम करवा रहे हो और खाना खिला नहीं रहे हो तो गुस्सा आ जाएगा। ठीक है, देखिए अब कह रहे हैं आप मान निकालो देखिए पहला पार्ट आपसे कह रहे हैं कि one plus sine theta into one minus sine theta बटे one plus cos theta into one minus cos theta. देखिए हम अब मान अभी नहीं रखेंगे, a plus b a minus b, ये गुणनखंड होता है a square minus b square, तो ऊपर हो गया one minus sine square theta, नीचे हो गया one minus cos square theta. अब मान रखेंगे वन माइनस साइन थीटा क्या होता है, लंब बटे कर्ण, लंब यहां पर क्या है एट एक्स, तो एट एक्स और कर्ण क्या है अंडर रूट एक सौ तेरह एक्स का स्क्वायर, ये तो हो गया आपका अंश। हर पे आ जाओ, वन माइनस कॉस क्या होता है आधार बटे कर्ण, आधार क्या है सेवन एक्स, तो seven x upon under root एक सौ तेरह एक्स का होल स्क्वायर। तो ये तो एक्स एक्स कट जाएगा ऊपर नीचे, यहां भी कट जाएगा, ये ना काट देना, ये ऊपर नीचे कट रहे हैं, तो ये क्या हो गया वन माइनस आठ हजार चौसठ बटे एक सौ तेरह और ये वन माइनस उनचास बटे एक सौ तेरह, तो जब एलसीएम लोगे तो आएगा एक सौ तेरह माइनस चौसठ, ऊपर बटे एक सौ तेरह आएगा, नीचे एक सौ तेरह माइनस चौसठ सॉरी उनचास बटे एक सौ तेरह, ये तो कट गया। अब एक सौ तेरह में चौसठ माइनस करो, एक सौ तेरह में चौसठ, यहां से एक गया तेरह, तेरह में चार गया नौ, यहां बचा दस में छह गया चार, या उनचास बचेगा, और एक सौ तेरह में उनचास को चौसठ बचेगा, तो ऊपर बचेगा उनचास, नीचे बचेगा चौसठ, तो ये आ गया उनचास बटे चौसठ। ठीक है, ये तो पहला पार्ट हो गया। सेकेंड पार्ट देखो क्या कह रहे हैं, सेकेंड पार्ट आपसे कह रहे हैं कि कॉट स्क्वायर थीटा निकालो, इसी में कॉट स्क्वायर थीटा, कॉट किसका उल्टा होता है टेन का, आधार बटे लंब का स्क्वायर, आधार बटे लंब का स्क्वायर, आधार कितना है सेवन एक्स, लंब कितना है एट एक्स, इसका स्क्वायर, एक्स एक्स कट गया, सात सौ उनचास बटे अठारह चौसठ। तो ये आपका सातवां क्वेश्चन है। कैलकुलेशन एक बार चेक कर लीजिएगा, कहीं भी गलती हो सकती है जल्दी जल्दी में। अब आते हैं एट्थ क्वेश्चन में, ग्यारह क्वेश्चन है इसमें। देखिए एट्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए एट्थ क्वेश्चन, देखिए लिखा है three cot A is equal to four, three cot A is equal to four, यानी यहां से कॉट ए की वैल्यू क्या निकलेगी, फोर बटे थ्री। फिर लाल जी, लाल बटे कक्का, काट होता है आधार बटे लंब। सबसे पहले तो तीसरी भुजा निकालनी ही निकालनी, ये पहले समझ लीजिए आप। तो आधार की वैल्यू क्या हो गई फोर एक्स, लंब की वैल्यू क्या हो गई थ्री एक्स। तो कर्ण आप अपने आप निकालेंगे, हम डायरेक्ट लिखे दे रहे हैं फाइव एक्स, ये ना बताना कहां से आया। अब आप निकालेंगे कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। अब आपसे कह रहा है एक फार्मूला है कि one minus tan square A upon one plus tan square A बराबर cos square A minus sine square A, ये दोनों बराबर हैं कि नहीं? वैसे तो होते हैं, हम जानते हैं, बड़े क्लास में पढ़ाया जाएगा, लेकिन मान रख के बताओ। तो आप पहले लिखेंगे टेकिंग एल एच एस, दायां पक्ष ले लीजिए, taking left hand side, one minus tan square A upon one plus tan square A. देखिए वन माइनस टेन क्या होता है, लंब बटे आधार, लंब क्या है थ्री एक्स, आधार क्या है फोर एक्स, तो ये हो गया आपका three x upon four x का स्क्वायर, ये तो हो गया अंश बटे हर में आ जाओ वन प्लस थ्री एक्स बटे फोर एक्स का स्क्वायर। अभी एल एच एस सॉल्व कर रहे हैं तो एक्स एक्स कट जाएगा, तो ये आएगा नौ बटे सोलह बटे वन प्लस नौ बटे सोलह, यहाँ सोलह एलसीएम लो तो आएगा सोलह माइनस नौ बटे सोलह, ये आएगा सोलह प्लस नौ बटे सोलह कट जाएगा ये, तो क्या आया सात बटे पच्चीस। ये तो लेफ्ट हैंड साइड का मान आया सात बटे पच्चीस, तो इसका मतलब राइट हैंड साइड का मान भी सात बटे पच्चीस होना चाहिए। अब हम टेकिंग आर एच एस लेते हैं, उसका मान रख के देखते हैं क्या आता है। टेकिंग आर एच एस क्या है, cos square A minus sine square A, ये क्या होता है आधार बटे कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब बटे कर्ण का स्क्वायर। आधार रखिए उठा करके, आधार कितना है फोर एक्स, फोर एक्स, कर्ण कितना है फाइव एक्स का square minus three x upon five x का स्क्वायर, एक्स एक्स कट जाएगा तो चार चौक सोलह बटे पच्चीस माइनस नौ बटे पच्चीस, ये भी सात बटे पच्चीस आएगा। तो आप लिखेंगे left hand side is equal to right hand side, अतः दिया गया ये जो कथन है वो सत्य है। ठीक है, ये आपका हो गया एट्थ क्वेश्चन, ध्यान से कर लीजिएगा, रेटिंग समझ में ना आए तो समझ लीजिएगा क्योंकि ऐसी ही आएगी, इसे बढ़िया नहीं आ सकती। देखिए इसके बाद आते हैं नाइन्थ क्वेश्चन में।
देखो नाइन्थ क्या कह रहा है, कहते हैं त्रिभुज एबीसी में कोण बी 90 डिग्री है। अब आपको डायग्राम बनाना पड़ेगा, ठीक है। त्रिभुज एबीसी ये है, कोण बी 90 डिग्री है तो ये बी हो गया, ये ए हो गया, ये सी हो गया, ये 90 हो गया। अब बिना कहे आप दिमाग लगा लीजिएगा कि जिस कोण के बारे में 90 के डिग्री, 90 डिग्री के सामने तो कर्ण होगा, लेकिन जिस कोण के बारे में हमसे बात करेंगे उसके सामने लंब होगा, जिस कोण के बारे में बात करेंगे, ठीक है। इसके बाद टेन ए दिया है एक बटे under root three, tan A जो दिया है, टेन ए दिया है एक बटे अंडर रूट थ्री, यानी ये हो गया लंब बटे आधार। ए के हिसाब से लंब कौन होगा, ये, तो लंब कितना हो गया वन एक्स और आधार कितना हो गया अंडर रूट थ्री एक्स, तो ये वन एक्स आ गया, ये अंडर रूट थ्री एक्स आ गया इस टेन के हिसाब से, ठीक है। अब पहले तो तीसरी भुजा निकालिए, तो ये कर्ण हो गया, तो ए सी स्क्वायर बराबर A B square plus B C square. A B कितना है अंडर रूट थ्री एक्स का स्क्वायर और बी सी कितना है वन एक्स, तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो आएगा three x square plus x square बराबर फोर एक्स स्क्वायर, तो ए सी का मान कितना आ गया टू एक्स, तो ये मान तो निकल आया हमारा, ठीक। अब क्या निकालना है देखो, पहला पार्ट आपसे कह रहे हैं, पहला पार्ट कि आप sine A into cos C plus cos A into sine C का मान निकालो, जरा समझिएगा। फिर लाल जी को यहां लिख दो फिलहाल तो आप लाल बटे कक्का, साइन ए होता लंब बटे कर्ण, एक हिसाब से लंब कौन है एक्स, कर्ण कौन है two x into cos C, cos क्या होता है आधार बटे कर्ण, इस सी के हिसाब से ये लंब हुआ ना, आधार तो यही रहेगा, तो ये भी एक्स हो गया और ये कर्ण टू एक्स हो गया। कॉस ए, ए यहां पे आ जाओ, ए के हिसाब से आधार कौन है root three x, root three x upon कर्ण कौन है टू एक्स, साइन सी ये हो गया लंब बटे कर्ण, तो लंब कौन है root three x upon two x. अब हल कर लीजिएगा, ये एक्स एक्स कट गया, एक्स एक्स कट गया, एक्स एक्स कट गया, एक्स एक्स कट गया, ऊपर एक एक कम एक, नीचे दो दूनी चार, root three into root three, three बटे चार, चार हो गया एलसीएम, वन प्लस थ्री, चार बटे चार, वैल्यू क्या आ गई वन। ये तो पहला पार्ट हो गया। सेकेंड पार्ट आपसे कह रहे हैं कि cos A cos C, cos A cos C minus sine A sine C, इसको अपने आप निकालिएगा, इसका मान जीरो आ रहा है, हम नहीं निकाल रहे। आधार बटे कर्ण रखोगे, एक हिसाब से आधार कौन है डिसाइड कर लोगे, जिस कोण के बारे में बात करेंगे उसके सामने लंब होता है, यही दो कोण के बारे में बात करेंगे क्योंकि 90 डिग्री का स्थान फिक्स है, उसके सामने हमेशा कर्ण होता है। दसवां क्वेश्चन थोड़ा टफ टाइप का लग रहा है, ध्यान से देख लीजिएगा, थोड़ा टेक्निकल है, देखिए ध्यान से।
त्रिभुज पी क्यू आर, फिर बनाना पड़ेगा हमको डायग्राम। त्रिभुज पी क्यू आर में कोण क्यू है 90 डिग्री, तो हमने एक पी क्यू आर बना दिया और कोण क्यू है 90 डिग्री, तो ये पी हो गया, ये आर हो गया, ठीक है। और पी क्यू दिया है 5, पी क्यू बोले तो ये 5 हो गया। अब जरा देखो दिया क्या दिया है, इन्होंने दिया है P R plus Q R बराबर 25, ये सेंटीमीटर है, दूरियाँ सेंटीमीटर में है। तो सबसे पहले तो आपको यहां पर भुजाएँ निकालनी पड़ेंगी। देखो ध्यान से, इन दोनों का योगफल दिया गया है, हमने इसको x मान लिया, हमने यहां माना किसी को x मान लिया, क्यू आर को x मान लिया। जब यहां x रखोगे तो पी आर की वैल्यू क्या आएगी, 25 माइनस एक्स, तो ये भुजा हो गई 25 माइनस एक्स, ठीक है। तो सबसे पहले इस त्रिभुज में पाइथागोरस की प्रमेय लगा दो, ठीक है। त्रिभुज पी क्यू आर में कर्ण क्या है, पी आर, तो पी आर का square is equal to P Q का स्क्वायर प्लस क्यू आर का स्क्वायर। पी आर की वैल्यू कितनी है, 25 माइनस एक्स, 25 माइनस एक्स का स्क्वायर, पी क्यू कितना है 5, 5 का स्क्वायर प्लस ये 25 है कि 5 है, 25 है, हाँ ठीक है। और क्यू आर कितना है, एक्स स्क्वायर। इसमें आप a plus A minus B का होल स्क्वायर खोल दो, ए स्क्वायर यानी 25 स्क्वायर क्या होगा, 625 प्लस एक्स स्क्वायर माइनस पचास x, A square plus B square minus two A B is equal to पच्चीस प्लस एक्स स्क्वायर। सबको एक तरफ ले आओ, ठीक है, इसको उधर ले जाओ, ये 625 लिखा रहने दो और ये 25 इधर माइनस में ले आओ, उधर जाइए, उधर हो जाएगा एक्स स्क्वायर पहले से लिखा हुआ है, ये माइनस का एक्स स्क्वायर माइनस का ये प्लस का पचास एक्स, ये कट गया, ये 625 माइनस 25 कितना आएगा 600, 50 को बटे में ले आओ बराबर एक्स, ये कट जाएगा बारह पंचे साठ, एक्स का मान कितना आ गया 12, यानी ये भुजा कितनी हो गई 12, ये भुजा कितनी हो गई 13। भुजाएँ मालूम हो गई। अब आ जाइए क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि sine P cos P tan P, sine P निकालो, कॉस पी निकालो, टेन पी मतलब कोण पी, पी मतलब परपेंडिकुलर नहीं। देखिए जब हम इस पी के बारे में बात करेंगे तो ये भुजा जो सामने है वो क्या हो जाएगी, लंब हो जाएगी। तो लंब बटे कर्ण होता है ना, तो यानी लंब बताए मतलब क्यू आर बटे कर्ण कितना है पी आर, यानी बारह बटे तेरह। कॉस होता है आधार बटे कर्ण, तो इसके हिसाब से ये वाली आधार हो गई पी क्यू बटे क्यू आर, यानी कि पांच बटे तेरह। ये लंब बटे आधार होता है, तो यानी कि क्यू आर बटे पी क्यू यानी कि बारह बटे पांच। ये क्यों दिया उन्होंने? ये पहले चाहते थे कि पाइथागोरस की प्रमेय लगा पाओगे नहीं लगा पाओगे। दूसरी बात यहां पर मेन था वो लंब कर्ण आधार आप डिसाइड कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो। एक मिनट रुकिए, टेन पी होता है, टेन पी निकालना है ना, लंब बटे आधार पी, लंब बारह बटे, हाँ ठीक है। तो ये आपका त्रिभुज। ग्यारहवां क्वेश्चन है, एक प्रश्न दिया है और कहते हैं सही है गलत है और अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। देखो पहला कहा गया टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है, जी नहीं गलत है। टेन की वैल्यू भी आगे पढ़ाई जाएगी, टेन नब्बे अनंत होता है, तो टेन का मान एक से हमेशा कम नहीं होता, पहला गलत है। दूसरा क्या कह रहा है, कोण ए के लिए साइन ए का मान दिया है बारह बटे पांच। देखो बारह बटे पांच को अगर हल करेंगे तो पांच दूनी दस, दो सही दो बटे पांच आएगा, यानी दो से कुछ बड़ी वैल्यू आ रही है। और साइन की वैल्यू जो होती है, साइन थीटा हमेशा माइनस वन से वन के बीच में वैल्यू होती है, माइनस वन से बड़ा होता है या माइनस वन हो सकता है, अधिक से अधिक वन होता है, और ये वन से बड़ी वैल्यू है इसलिए संभव नहीं है। कॉस ए कोण ए के लिए कोसी, को, कोसिकेंट प्रयुक्त होता है, जी नहीं, कॉस के लिए कोसाइन होता है। पहले वाले हमने वीडियो में बताया है कि कॉस को क्या कहते हैं, साइन को क्या कहते हैं, टेन को टेंजेंट कहते हैं, कॉट को कोटेंजेंट कहते हैं, सेक को सीकेंट कहते हैं, कॉसेक को कोसिकेंट कहते हैं, कॉस को कोसाइन कहते हैं, ये हमने बताया है आपको। अच्छा, कॉस ए का मतलब ये होता है, कॉस ए का मतलब होता है कोण ए का कॉस, ये दोनों गुणे में नहीं होते हैं। तो कह रहे हैं कॉस ए मतलब कॉस, कॉट ए मतलब कॉट और ए का गुणनफल है, नहीं गलत है। किसी भी थीटा के लिए साइन थीटा चार बटे पांच है, साइन थीटा दिया है चार बटे पांच, किसी भी थीटा के लिए साइन थीटा चार बटे पांच, ऐसा थोड़ी है कि हमेशा चार बटे पांच होता है, कुछ भी हो सकता है, ये भी फॉल्स है। तो एक्सरसाइज कर लीजिएगा, इसकी पहले का वीडियो हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आई बटन में भी दे देंगे, इसको पढ़ लीजिएगा। Okay, thank you.